तो भारतीय पासपोर्ट धारक के लिए एक बहुत बुरी खबर सामने आ रही है दोस्तों कि ये नया कानून के मुताबिक दोस्तों ये छोटी सी मिस्टेक के वजह से दोस्तों हजारों भारतीयों को जो गल्फ कंट्री में काम करने गए हो, Dubai, Oman, Qatar, Saudi, Bahrain, कहीं पर भी दोस्तों उनका पासपोर्ट अचानक कैंसिल कर दिया जाएगा और उनको इमीडिएटली इंडिया वापस आना पड़ेगा। जो आप सपने लेकर गए थे कमाने के लिए, ये छोटी सी मिस्टेक की वजह से, क्योंकि कानून कुछ ऐसा है। प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूँ क्योंकि पासपोर्ट से वीज़ा से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है, कोई भी न्यूज आता है, मैं अपने चैनल पर आपके लिए डालते रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करता हूं, बताता हूं अपडेट के बारे में। तो पहले अपने जहन से यह निकाल देना कि यह झूठ न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि नहीं ये ऐसा ही खबर है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन बेसिकली जो गल्फ कंट्री में काम करते हैं उनको पता है और उनके साथ बहुत सारे लोगों के साथ उन यहाँ पे पासपोर्ट अटका पड़ा हुआ है। यानी जब हम मान लिया आप दुबई में रहते हो, ओमान में रहते हो, कहीं पर भी गल्फ के कंट्री में रहते हो, तो जब वहाँ पर अपना पासपोर्ट रिन्यूअल कराते हो तो पहले क्या होता था कि इंक्वायरी नहीं जाता था, यानी पुलिस जो चेकिंग करती थी। फिर से दोस्तों अब जब इंक्वायरी के टाइम, यानी जब रिन्यूअल कराते हो 10 साल के बाद हमारा पासपोर्ट जब एक्सपायर हो जाता है, तो आप अगर दुबई में हो या आप गल्फ के किसी भी कंट्री में हो तो वहाँ से आप एम्बेसी के थ्रू अपना जो पासपोर्ट है रिन्यूअल करा सकते हो। जबकि इंडिया में अगर आप कराओगे तो 1500 से 2000 रुपये लगता है। लेकिन दोस्तों अगर गल्फ कंट्री में कराओगे तो लगभग इंडियन मनी 9 से दस हज़ार रुपये लग जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें बताया गया है, पहले होता क्या था कि वहाँ पे जब हम अप्लाई करते थे एम्बेसी के थ्रू पासपोर्ट ये रिन्यूअल कराने के लिए, तो हमें यहाँ पे पुलिस वेरिफिकेशन नहीं कराना पड़ता था पहले। लेकिन दोस्तों अब क्या हो रहा है कि सभी को दोस्तों वहाँ से जैसे अप्लाई करता है तो यहाँ आपके घर पे फिर से पुलिस वेरिफिकेशन कराना पड़ता है। अगर छोटी सी, यानी आपके ऊपर छोटी मोटी केस भी है, आपके ऊपर कोई प्रॉब्लम है, तो आपका पासपोर्ट रद्द कर दिया जाता है। हज़ारों लोगों को दोस्तों पासपोर्ट इस तरह से फंसा हुआ है, क्योंकि वहाँ से जब तक नहीं यहाँ से आप पुलिस वाले अप्रूवल लिख कर भेजेंगे तब तक वहाँ पे एम्बेसी आपका पासपोर्ट रिन्यूअल नहीं करेगा। इसलिए दोस्तों आपको ये सोचने की ज़रूरत है कि आपके ऊपर अगर छोटी मोटी भी केस है तो आपको बहुत बड़ा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो इस बात का लाजिम ख्याल रखें। अगर आप गल्फ कंट्री में जाना चाहते हो या फिर वहां से पासपोर्ट आप अपना रिन्यूअल कराना चाहते हो तो ये सब चीज़ का ध्यान रखें, नहीं तो आपके साथ बड़ा प्रॉब्लम होगा। क्योंकि हज़ारों लोगों को दोस्तों पासपोर्ट अटका पड़ा है, उनके ऊपर किसी के पास किसी का छोटा मोटा केस है या कुछ ऐसा प्रॉब्लम है, पुलिस वाले लोग वहाँ पर जो फाइल है वो दबा के बैठे हैं और बोल रहे हैं कि ये पहले क्लियर कर लो, अब फिर आपको वहाँ से वापस आना पड़ेगा, नहीं तो फिर जो सादा पासपोर्ट एक बनता है दोस्तों आउट पास, उसके जरिए फिर इंडिया आना पड़ेगा। यहाँ पे अपना केस है वो सॉल्व करके फिर वापस से पासपोर्ट रिन्यूअल इंडिया में करा के वापस अपने कंट्री जाना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ का लाजिम ख्याल रखें, ये सब लफड़े में ना पड़े, नहीं तो फिर आप विदेश में नहीं कमा सकते हो, क्योंकि कानून ही कुछ ऐसा है। तो ये कुछ जानकारी था, ये कुछ अपडेट था, कुछ सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। जब तक जय हिंद।